नमस्कार यो खबर भीत्र को खबर हो मा मदन खाती दर्शक्रिन साउन को महिना हिंदु धर्मावा लंबी महिला भगवान सिवा को पुजा अराधाना मा मग नचन माचा मासू नखाने देखी प्रतेक स्वम्बार सिवा मंदीर मा पुगी भगवान सिवा को पुजा अराधाना गरने ससकार नहीं रएको छा हिंदु धर्मावा लंबी मा अज़ा महिलाता हरेक बर्शकु साउन मा हरीयो चुरा हरीयो साडी मा सजीयर बसने गर्दाशन साउन मा हरीयो रंग प्रतीको लगाप जुन छा ते तिने लगाप मिहंदी मा पनी देखीं छा नेपाल मा तम मिहंदी पछिलो समय फेशन कै रूत मा रएको छा किसवरी देखी ब्रिद अहरू सम्माले मिहंदी लगाई रएका छन नेपाल मा मिहंदी को फेशन हाल ट्रेंड मा आउनू कुने नवलो कुरा भने वय न विगत लामो समेटे की मिहंदी लगाउने प्रचलन भायता पनी नेपाल मा भने मिहंदी लगाउने ट्रेंड बावला आयको धिरैवायको छाई न विशेश समार्व तथा बिभाह का कारेक्रमारुमा मात्र लगाउने यो चलन हाल नेपाली फेशन को रूपमा छा सुरस्त्रिंगार मा गणिने मेहंदी नेपाली फेशन को एक इस्ता बनेकुछा यद्यपी नेपाल मा भंदा भारत बंगलादेश मा प्रभावकारी मानीने मेहंदी को ट्रेंड सुन्दर्ता का लागी मात्र नभई सगुन का रूपमा प्रियोगुने गर्छा मेहंदिलाई सधुनका रुपमा बिवाहा जस्ता पवित्र कार्यमा लगाउने चलन निपाल का क्येही समुधायमा पनी चलिया आएकुछा मेहंदिलाई सधुनका रुपमा समेड ली इनला रेक सुबकारिय, बिबाह, तीज, तथा पवित्र महिना साउन भर नई मिहंदी लगाउने चलन छा मिहंदी डिजाइन अनुसार विभिन्ना नामली चीनिंछ मिहंदी लाई भारतिय, अरबिक, पाकिस्तानी, इंडो अरबिक, मिहंदी लाई दस प्रकार मा बर्गे करण गरिये कुछ तिसुत नेपाल मा मिहंदी को प्रचलन को प्रारंब देखिने भारतिय मिहंदी बड़ी चल्दै आयको पाइन छ साउंड महिनामा गाडा भारतिय को तुरानामा हलका भारतिय तथा अरबिक डिजाइन को मिहंदी नेपाल मा बड़ी लोगप्रिय मारीं छा येसका साथ है रंगी चंगी मिहंदी तथा फ्लोरल मिहंदी को क्रेज पनी उस्तेई छा दिन बार में मतलब 30 जाने को लाई छकियो उसके बाद में दिन बार को लगाएको मतलब 35 जाने को लाई छकियो मतलब 15 सक रोज मतलब डेली हम लोग कमाते हैं उसके बाद में मतलब हम लोग एहां मतलब इंडिया बाटा आयेको नेपाल में रहने पसने पहाँचा हो धार्मिक र बैज्यानिक कारण वद्दापनी पछिलो समय मा केही महिला हरूले देखावथी र होड बाजिलाई पहिलो प्राथमिक्तामा राखिर आफनो परमपरा र रिती रिवाजलाई मानी रएका शन। तेशुद भगवान श्री महाध्येप को भग्ती मा लीन हुना हरियो महेलो बस्त्र र चुरा पोते मा सजीने गर्शन। साउन मा चुरा बेचने व्याफारी र हातमा मेहंदी लगावने हरू राजधानी का चोक-चोक र गल्ली-गल्ली मा प्रसस्तै भेटिन शन। स्रिंगार का धेरई सामागरी मद्दे मेहंदी पनी एक हो धार्मीक र बैज्यानिक कारण भंदा पनी पछिलो समय केही महिलाले देखावटी र ओडबाजी मैं सही मेहंदी लगाई रायका चन। येसे लाईनाई आफनो मौलिक, सस्कार अनी सस्कृतिकई र उपमा पनी बुजी र एका सन। प्रसंगा बाकी नैचा हामी संगई रहनु खला। दर्शक ब्रेंद मेहंदी कसरी हामरो मौलिक सस्कृतिकई र उपमा बेकासे भाईरायको छा बन्ने बिशेमा केंद्री छों आजा। सावन महीना सुर्भाईसंगाई महीला हारू हरीयो र पहलो पहिरन मा सजी रहेका छन। उनिहर को हाथ खुट्टा मेहंदी को बिबिनन डिजाइन का बुच्चा हरूले भरियको छा। हरीयो पहलो चुरा र पोते पनी उनिहरू लगाई रहेका छन। बिबाहित मात्र वेन अहीले अव बिबाहित यूबती पणी मेहंदी मा शजीयो को देखना पाइन छा। उता साउन मा महिला हरीयो पहिरन मा शजीनु मा पनी आफने अर्था लुके को छा। साउन महीना सुरुभाई संगई महीला हरु हरियो र पहेलो पहीरन मा उनियर को हाथ खुटा मेहंदी को विविन जिजान का बुट्टाले सजीने गरेको छ़ फरियो पहेलो चुरा र पूते पनी बिभाहित मात्र होईन अहिले औ बिभाहित युवति पनी मेहंदी मा सजीएको देखन पाइन छा साउन महरियों पहेलो रातो चुरा पोतेर मेहंदी एवं कप्रा लगाउनुको पनी अफनी अर्थर हैको पाइन छा हरियो लाई प्रेम रब बाताबरण रातो लाई सवभाग्य एवं पहेलो लाई पवित्रता को प्रतिक कारूप मा लें छा येसे विश्वास का साथ पनी नेपाली बिभाहित तथा और बिभाहित महिला का लागे साउन पैसेश रायको बुझन शकिन छा येस कारण पनी साउन मा हरियो पहेलो रा रातो सम्मिश्राण गरी लगाउने चलन स्थापित हुदे आये कुछ तिस पची उनको इंगेजमेंट बहो उसके बाद में उनको बेवाशम पन बहो तिस तरी मान ची अल्ले बनी अमी बनी अपनो पती को लंबी आई या फिर अपनो पती रामरो पाऊश शम्रो सफलोस विवाया मलो रामरो बर पाऊने को लागी बनी उनी अले मेधी पाट तिस मालो असोब कारेरे हर में जैसे ब्रतबंद बयो पूजा बयो कुनी पनी अनुस्टान करदा गेरी हात में मेधी हम यहां हिंदू संस्क्रती के अंदर सब बंदा ठूलो कुरा की हुँँँच तबी के हात में लगे कुछो मेधी जो उन्जा तिसको बासना रातो मेधी रातो मलो हरेकची जरूरो gliया जात रातो इकर रातो लगाउंँच तब एकदम राम र प्रेसलीन्च है तेसुत जथाभावी पाईने मिहंदी मा भने अनेकन केमिकल को प्रयोखुने हुनाले शालामा बिभिन्न रोक निम्त्याँँश बजारमा पाईने रातो, नीलो, हरियो, खैरो, रंग, आउने मिहंदी हरु लगाउंदा ततकालाई गारा देखिया पनी यसले छालामा प्रतक्ष तथा अप्रतक्ष असर पारने बिग्यार बताऊंशन। अनता आयरवेदिक पहेंदिली अउसधिको रूपमा काम करनी रा हात मुलाएम गनाऊंच तर बजारमा पाईने बेभिन्न प्रकार को महेंदी तयार करता छाला जानी रा क्यांसर हुने सम्मको असर पने केमिकल हरु पेट्रोल, डिजेल, एसिट लगायतो घातक केमिकल प्राइखने अनुभाभियार पताऊंचन। आफ में लगायो तो कलर अच्छा थे ले अच्छाला में एकदम जलायरे भोगरे महलों कलर बसाँच तो बहत खांदा घरी परी परी पेट में जान जान चैजेले पनी नली अरुमें आप पनो शांस नली देखी एब्रिडिदिंग में नुक्शन आप मांसम्मा बरी नुक तरा आयरुवेदिक मेहदी ले काईले पनी यह आज देखी होई ना सोले सो इस्वी देखी तपेगो एजिप्ट कुमारानी कैलफूनियाले मेहदी लगा गो थी सर परदम तरा आयरुवेदिक होई तपेगो नेपाल, इंडिया, पाकिस्तान, मात्रिन ना भईकान हमरो साल कंट्री में तो टोटली में मेहदी को प्रेशलन छा मेहदी ले कैले पनी नुक्सान गरनी होई ना मेहदी एकदम आयरुवेदिक होँचा, तेले तपेगो हाथ लाइपानी शौफ्ट बनाऊँचा, छाला लाइ मुलायम बनाऊँचा, तिसके साथ फटेको हाथ जो ओंचा, गर्मी महिनामा या चीजों को महिनामान जो हाथ फटेक होँचा तेले लाइपानी निक्को पार मार्केट में पावनी जैसे मालो हर एक ब्रैंड को उक्रा गरनों सकते हैं जैसे चाइनीज मेहदी और आयरे को छा या फिर कलरफुल मेहदी और आयरे को छा ते तपीको छालालाई मात्री होई ना छाला में कैंसर बनी होनों सक्छा तपीको मालो अरू कुरार में पनी धेरी प्रकार को केमिकल हाले रे जन मेहदी बना गोचा तेले एक दमी तबेलाई नक्सान पगावनों काम करचा हो मेहंदी लगायरा संदर्य लाई बढावना खोजदा स्वास्त्यमा गंभीर असर करी राखे को हुँँचा छाडिक संदर्य ताले द्रिककालिन रूपमा नकर आत्मक असर पारी रहे कुँँचा तेसेले सस्तो मा जठावावी मेहंदी लगावनों भन्दा रामरो ठाव मानाई मेहंदी लगावना शुचा अब दिन्छन कारणले उनी अले जठावावी केमिकल हरी यूज करचा तरह रामरो कंपिनियेरो रामरो पाला रर्मा रामरो संस्तान रर्मा जो नैपाल सरकार दोरा मानेता प्राप्ट उनी अर्मेत पहीं जान्दाखेरी एकदमी रामरो क्वालिटी को मेहदी अली दुई-पैसा मंगो जब देट्सों की जगा 200 रुपा लेला 300 रुपा लेला 500 रुपा पनी महदी लगाऊंचा तरह 10 रुपा 20 रुपा पचास रुपा बाट्टों में जठावावी महदी जो लगाए रेको छा तिनी अले एकदमी केमिकल हरी यूज करी रेको ज़ा सपपई ले कर चा तिये प्लिस रामरोड ठाव में गए रे, रामरोड संस्तान अर्म मह यो भन्दै ना कि मेरें यहा आयरी तबली महदी लगाऊंचा ते जरूरी छे ना आप यहारी वैदिक महदी कीननूस महदी पावडर कीननूस घर में बसेरे बनी लगाऊंचा पचिलो समया रेडिमेट महदी मद्दत गरी रहेको छा, तर मेहंदीकै कारण जोखीम पनी उत्तिकै छा, संदर्या संग संगई मेहंदीकै कारण स्वास्तियमा बिभिन्न नकरात्मक असर पनी परी रहेको छा, छेडिक संदर्या ताले धिर्गा कालिन रूपमा नकरात्मक असर पारी राखेको विशे भन येति बेला धेरई जाना जानकार चैनन प्रसंग बाकी नहीं छा हामी संगई रहा नू कला दर्शक ब्रेंच साउन को महिना महिलाहरू हात मा हरियो चूरा र महंदी लगाईरा सजिय का द्रिश्य और एही संगई जोडिय का बिभेत पाठों मा केंद्रिच्छु मा आज हिंदु धर्मावा लंबी महिलाहरूले सुन्दर्ता र सौभाग्यका लागी साउन महिना भर प्रियोक गरने महंदी को सक्रात्मक पक्ष्य बड़ी नई रएको च्छन होला तर जथभावी रुपमा बिभिन्न गुडश्तर का महिन्दी हरू बजार मा भीत्रिय का चन जसले स्वास्त्यमा नकरात्मक असर पारी रहेको चा कदमय ठाउमा तो महंदी लाई डाक बनावना का लागी विविन्न खाले रासाइनिक पदार्था हरू को पनी प्रियोग गरीये कोचा जसले पनी स्वास्ते को लागी महंदी को प्रियोग जने घातक बनाई दिये कोचा साउन को महिनामा महिलाहरू हात्मा हरियो चुरा र मिहंदी लगाए र सजीने गर्दशन। विशेश तह हिंदु धर्माव लंबी महिलाहरूले सुन्दर्तार सवभागे का लागी साउन महिनाम हर प्रयोगर्ने मिहंदी को सकरात्मक पक्षय बड़ी भय पनी बजार्मान चथा भावी पाईने मिहंदीले स्वास्थे मा उत्तिके हानी समेत पुर्याउने गर्दशन। कती पए ठाउमा मिहंदीलाई गाढ़ा बनावना का लागी निभिनना किसिम को केमिकल, पेट्रोल, एसीट लगायत का बस्तु निशाइन छो जुन मानिस को स्वास्थ्य का लागी निक्केई घात खो। यसता मिहंदी को प्रयोगले छाला पोलने, छाला को एलर्जी देख क्यांसर सम्मक को रोक लागने खतरा होने, जानकार हरो बताऊँ छन। तर जसाइटेफ्टास, वा तर मान रहाों तर स्वास्थ्य क Україllी कैमिकल, प्रिकल, प्रिकोल्सलिय को जैसा प्रिक को रहरा ह।onstु जैसा ज़ाइजेख्ड , तर चाहिएम ऑनि स्वान देखण निना साइट अज़ागला प्रिका निचन लागने, घृटी आ से लागने को थ फ्राक्शर्स बनेको, स्प्लिटेंज वा हांगाज गाको बननों शानी, वो तेस्तो टाइप को गरंगनी, कईले काई पूरे यो कलर लगाको कपाल वा कलर लगाएको एरिया बाहेको औरी परीको स्किन पनी पूरे डामेज उनी, तेस्तो अरुचे साईर इफेक्ट राये चे स्वास्थ्यों मुल्यमा पाईयो भंदैमा जस्तो शुके मिहंदी लगाऊँदा मानिस को स्वास्थ्यमा गम्हीर असर परने देखिन छा, तेसेले मिहंदी लगाऊँदा प्राकेतिक मिहंदी प्रायोब करना चिकेच्चा खरुको सुछावश स्वास्यों मुल्डा deep, भंदैमा जसी लगाऊँदा में जसे वो साथ्तों मुल्यमा भंदैमा जुछब करना चिकेच्चा, स्वास्यों मुल्यमा को भंदैमा बत्युकेच्टिा, डिएक साईस्टीफैन अन्वांटेड पच्छी को लागी लाम समें दुख पाये रो ट्रीटमेंट बंदा, फर्स्ट मेंचे ये बेटर क्वालेटी को यूज़ करना पाये जने राम लागी देखा सिक्कीके आधारमा मिहंदी लगाउने हरू पनी धेरे इचन। पचिल्लो समये मिहंदी ले फेशन को रूप धाराण गरेको छा। कुहीना देखी अउलाको टुपा सम्म मिहंदी लगाउने चलांचा। सुन्दर तार सोभागे का लागी साउन भरी मिहंदी लगाउचन। तई पनी बजार मा पायेने मिहंदी ले स्वास्थ्यमा असर पु तो, तो, बजाला गरेको टुपाण्य। तो, अदी लागे को राणचा जोगाउने लुगा पाये सानो यूट्ए एर्या मा पाच्गित लेस्ति लूच लूच। अब हाथ वरको एरिया हो बनी चेह यह पार्ट इनर फोराम अली सैंसितिव होंच, फेस कपालमा लाउने हो बनीचेह कान पछार को यह एरिया बड़ी सैंसितिव होंच, तीसमा केही थोपा, मेंदी लायरो तेनला यही बेर चोड़दा, तो पहला एकड़ में सीरिया साइड तो निवाला चेह बनी चिलाओने रातो फोकार देखिने आलीन छा, अदर्वाइस तो टेस्ट करना सक्या बनी तो यह अलर्जी होना बाटे जोग्या, तर बही सक्या कान्ड में अचेह इनी जटी तेला ही तो निवादा ही प्राय लेचेह कर्मा अवेलेबल बाको यह अर् थोरे लोशन, कुने पनी आलर्जी मा मास्यराइजिंग लोशन एदी अवेलेबल चा बनलाओने, तेले अली हल्प बाएना बन्चेह आनी विशे सब्यको सल्लाली ने बाटे लाटे लाए गाढ़ा बनावने नाव मा विभिन्ना किसिम का केमिकल प्रयोब गर्नों हो दैना जसले मानिसको स्वास्थेमा असर गर्छा, तेसेले सस्तो मुल्यमा पाईयो भंदेमा जस्तो सुकै मेहंदी लगावनों पुदैना, कालो वा रातो बनावन प्रयोब गरिने केमिकले हाथमा छिटो मेहंदी लागे पनी यसले चालामा बिभिन्न समस्या हरू निम्तियाओ साथे चालामा कुनेपनी प्रकार को एलर्जी भायका मानिसले यस्तो मेहंदी को प्रयोग गर्ण फुदैना, येती मात्रे नभाई रा गर्भवती महिलाले मेहंदी प्रयोग गर्ण पनी तेती उत्तम नभायको चिकित्स खरू बताऊ छनु, मेहंदी मा प्रयोग भायका क बाद इन खालिटी केमिकल रेस्ट और ननाच्रल वनसन और लिए रपक्रण। विए केमिकल्स रेस्ट मा उजली पाईने बनाएन के यह PPT दाई नेपाल मा मेहंदी ब्यापार का लागी कुने माब दंजा बना ये पुछाई ना यसको अनुमान पनी गली दैना यसकारण बजार मा जथा भावी रूप मा मेहंदी बिक्री भई रहे देछा अनुगमन नहुदा महिला हरू बजार मा उपलब्द स्वास्ति प्रतिकूल का मेहंदी लगाउना बार्ध्य समेच छन तेसेले हामे आपई पनी मेहंदी आवसेक छा जुन येति वेला भायको देखी दैना मेहंदी लाई गाडा बनावने नाम मा विविन्न रासाइनिक पदार्त हरू को प्रियोक गरने क्रम लाई पनी बंद गरनुपा छा राम उपभोगता को स्वास्तिय संगा प्रतक्ष्य जोडियेको मुधा सरकार पनी उसेका साथ पुनहाव पस्तीत वनेश हों खबर भीत्र को खबर को लागी घर्दै रहन वलावी न्यूस खबर नमस्कार